Hello friends, welcome to my YouTube channel the pet vision. This is Sahil Malik, your host and your vet. तो गाइस आज की जो वीडियो है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है because guys आज की वीडियो के अंदर हम आपको JSD यानी जर्मन शेफर्ड डॉग के diet chart के बारे में बताएंगे, जैसा कि आप थंबनेल में देख ही चुके हो। तो गाइस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करूंगा, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और गाइस हमारा दूसरा चैनल है जिस पे हम व्लॉग शूट करते हैं, आप उसे भी सब्सक्राइब कर लीजिए। वो जो चैनल है दूसरे वाला, वो एक पब्लिक की डिमांड पर ही है कि पर्सनल लाइफ से रिलेटेड आप हमें कुछ बताइए। तो गाइज मैं आशा करता हूं आप इस वीडियो के एंड तक जरूर देखेंगे। तो हम करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो गाइज सबसे पहले अब हम बात करेंगे पपीज़ की एज के बारे में, because guys जब भी कभी ग्रोथ ग्रोइंग होती है तो वो पपी से ही अडल्ट की फॉर्म में चेंज होता है। तो सबसे पहले हम 0 से 15 डेज़ की पपी की एज या 0 से 20 डेज़ की पपीज़ की एज की बात करेंगे। तो उसके अंदर गाइस आपको अपने डॉग को मदर मिल्क प्रोवाइड करना है। जैसा कि सभी dog breeds के अंदर सेम कॉमन चीज़ है, आपको मदर मिल्क प्रोवाइड ज़रूर करना है। बट गाइस कई बार ऐसी सिचुएशन हो जाती है, कुछ ऐसी कंडीशन डेवलप हो जाती है जिसकी वजह से मदर मिल्क अवेलेबल नहीं हो पाता या मदर की मदर अवेलेबल नहीं होती या कोई भी इन्फेक्शन हो गया है, मैस्टाइटिस हो गई है या पायोडर्मा वगैरह हो गया या कुछ ऐसी इंटरनल डिजीज़ हो गया जिसकी वजह से आप मिल्क नहीं दे पा रहे हो, तब गाइज आपको उस जगह पर मिल्क रिप्लेसर यूज़ करना है। अब गाइज मिल्क रिप्लेसर आपको कितनी बार यूज़ करना है और कितनी क्वांटिटी में यूज़ करना है, इसके बारे में अब हम चर्चा करते हैं। तो सबसे पहले तो गाइज आपको ये याद याद रखना है कि आपको जो मिल्क रिप्लेसर है दिन में चार से पाँच बार इस इस एज में पपी को देना है। और क्या क्वांटिटी रहेगी आपको गाइज जो बेबी जो निपल आता है ना उसके अंदर देना है और बीस से थर्टी फाइव यानी पैंतीस, बीस से पैंतीस एम एल आपको ये पिलाना है हर टाइम, यानी दिन में आपको चार से पाँच बार देना है और बीस से पैंतीस एम एल हर टाइम यानी ईच टाइम और वन टाइम भी आप बोल सकते हो, आपको ये चीज़ें देनी है। अब गाइज आपको ये देनी कैसे, because guys ये पाउडर की फॉर्म में आती है। तो गाइज german शेफर्ड डॉग है, जर्मन शेफर्ड के अंदर मैक्सिमम अमाउंट में न्यूट्रिएंट्स आपको देने ही पड़ेंगे। तो गाइज मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि सेवेंटी परसेंट आप पाउडर को रखिए और थर्टी परसेंट आप वाटर को रखिए। अब वाटर कौन सा लेना है आपको, ल्यूक वार्म वाटर लेना है, यानी थोड़ा गुनगुना पानी लेना है, उसके अंदर उसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स करके जो बेबी निपल आती है मार्केट में अवेलेबल होती है आपको वो देना है। अब गाइज हम कंफ्यूज हो जाते हैं, यार मार्केट में तो बहुत सारे प्रोडक्ट हैं, बट मैं अपने डॉग के लिए जो मिल्क रिप्लेसर है वो मैं परचेज़ करना चाहता हूँ, तो मैं कौन सा ऐसा बेस्ट जो प्रोडक्ट है वो मैं परचेज़ करूँ। देखिए गाइज कुछ मैं ऐसे प्रोडक्ट बताने वाला हूँ वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। बट गाइज कुछ कई बार ऐसी सिचुएशन डेवलप हो जाती है, कई जगह ऐसी है जहाँ पे ये प्रोडक्ट अवेलेबल नहीं होते, तो उनके अल्टरनेटिव भी आप खरीद सकते हैं। तो गाइस सबसे पहला जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, सेमोलैक के नाम से प्रोडक्ट आता है, बहुत ही एक अच्छा प्रोडक्ट है, गुड रिजल्टेड है। एक है गाइज एसपीलैक जो आपको स्क्रीन पे भी देख रहा होगा, बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है। पप बूस्टर है, पप बूस्टर ये ड्रूल्स की कंपनी बनाती है। साथ में ही एक एब्सोल्यूट मिल्क भी है जो ड्रूल्स की ही कंपनी डेवलप करती है, बहुत ही एक अच्छा प्रोडक्ट है, अच्छा रिजल्ट देता है। अब गाइज एक रॉयल कैनिन का डॉग मिल्क रिप्लेसर या मिल्क बेबी मिल्क के नाम से भी आता है, जैसा कि आपको स्क्रीन पे भी दिख रहा होगा। बहुत ही अच्छी पैकेजिंग के अंदर है और 100% रिजल्ट है। सभी जो न्यूट्रिएंट्स अवेलेबल होते हैं जो एक कोलेस्ट्रम के अंदर यानी जो फर्स्ट जो मदर मिल्क होता है उसके अंदर जितने भी इंग्रेडिएंट्स अवेलेबल होते हैं वो इन प्रोडक्ट में आपको मिल जाएंगे और आप अपने पपी को दे सकते हैं। बहुत ही उसकी अच्छी एक हेल्थ बनी रहेगी। तो गाइज आपको 15 से 20 दिन तक मिल्क को ही कंटिन्यू करके रखना है because guys milk बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है पपीज़ की एज में। अब गाइज बेसिकली हम बात करते हैं जर्मन शेफर्ड के बारे में, तो जो जर्मन शेफर्ड होते हैं वो कार्निवोर होते हैं। ओमनीवोर कई बार वो हो जाते हैं सिचुएशन के according, but guys specially carnivore होते हैं, इसलिए हमें चिकन का ध्यान रखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगर हम उनकी डाइट के अंदर चिकन ऐड नहीं करेंगे तो उनकी ग्रोथ की इन्हांसमेंट इंप्रूव नहीं हो पाएगी और गाइज काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम भी हो सकती है। कई बार क्या होता है गाइज, हम जब भी डॉग को परचेस करते हैं तो बेसिकली हम अपने जो ब्रीडर होता है उससे यही पूछते हैं कि यार इसके एंगल तो बन जाएगा ना, यानी जो रियर जो लेग्स होते हैं वहाँ एक एंगल बन जाता है जो एक प्योर जर्मन शेफर्ड डॉग होता है, और जो टेल होती है वो बहुत ही लॉन्ग होती है और नीचे की तरफ आती है। तो गाइज ये कुछ प्योरिटी के जो सिम्टम्स होते हैं वो प्योरिटी में आपको हम क्लियरिटी बताएंगे। तो गाइज अब हम बात करते हैं नेक्स्ट एज के बारे में, यानी जब आपका जो पपी है वो 20 डेज से 2.5 मंथ का हो गया है तब आपको क्या डाइट फॉलो करनी है। तो गाइस सबसे पहले आरसी स्टार्टर, आरसी स्टार्टर यानी रॉयल कैनिन स्टार्टर दे सकते हो आप, साथ में ही pedigree pro starter आता है वो भी दे सकते हो। pedigree pro starter के ऊपर पहले भी वीडियो बनाई हुई है, आप हमारे चैनल पे उसे देख सकते हैं। साथ में गाइस अब ये ग्रोइंग है एज, तो इसके अंदर जो बोन होती है हमें स्ट्रॉन्ग करनी है, तो साथ में ही आपको गाइस कैल्शियम की सिरप ऐड करनी है। अब ये कैल्शियम की सिरप आप सोच रहे होगे कितना एमएल दूं, पपीज़ की एज है 0.5 एमएल दे, और आप ये सोच रहे होगे कि मैं कितनी बार दूं, दिन में आप दो बार अपने डॉग को ये दे सकते हैं। अब गाइस जो क्वेश्चन माइंड में ये आता है कि जो मैं रॉयल कैनिन स्टार्टर या pedigree pro starter use कर रहा हूँ, मुझे दिन में कितनी बार देना है अपने डॉग को। आपको गाइस ये चार बार देना है और कितना देना है, 200 से 250 ग्राम ईच टाइम, ठीक है, ये जरूर ध्यान देना, आपको 200 से 250 ग्राम, ग्राम ईच टाइम देना है और साथ में ही चार बार देना है, बहुत ही ध्यान रखना जरूरी है। अब गाइस इसको आप मॉइस्चर फॉर्म में दो, थोड़ा मॉइस्चराइजिंग होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है as a German shepherd dog breed के अंदर। बट गाइस कई बार सिचुएशन ऐसी आ जाती है कि आपका जो डॉग है वो खाता नहीं है मॉइस्चर फीड, फीड को, तब आप क्या दें, आप अपने डॉग को ड्राई फीड भी दे सकते हैं। अब गाइस इस कंडीशन के अंदर आपको जो मैंने जो एज बताई है इसके अंदर वीट यानी जो गेहूं से बनी जो भी चीज़ें होती हैं, जो भी प्रोडक्ट्स आते हैं आपको वो अवॉइड करने हैं, काउ मिल्क नहीं देना, बफेलो मिल्क नहीं देना, और इसके अंदर आप एग भी रिड्यूस करें, एग अभी आपको नहीं देना है। अगर आप दोगे तो लूज मोशन वगैरह, क्योंकि गाइस जो एग वगैरह होते हैं ना ये हाई फूड में या जो जिसे हम हैवी फूड भी बोल देते हैं ना उसके अंदर इंक्लूड होते हैं। अगर आप इमीडिएटली डाइट को चेंज करोगे तो आपके जो डॉग को लूज मोशन लग जाएंगे या और भी गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल अपसेट होने की संभावनाएं बढ़ जाती है। तो गाइस आपको ये चीज़ें नहीं देनी है। इसके अंदर गाइस आपको बॉइल्ड चिकन देना है। बॉइल्ड चिकन कैसे देना है, जब ऐसा नहीं है कि गाइस जैसे कि आपने स्टार्टर दे दिया उसी टाइम ही आपने दे दिया, थोड़ा सा गैप दे के यानी एक घंटे का गैप मिनिमम रखो। बॉयल चिकन को बॉयल करो, छोटे छोटे पीसीस बनाओ, जैसा कि आपको स्क्रीन पे एक फोटो दिख रही होगी, एक मैश टाइप स्ट्रक्चर बनाओ और आपको अपने हाथ से खिलाना है वो। ऐसा नहीं है कि उसके सामने बहुत सारा रख दिया और गाइस अगर वो एकदम से अटैक करेगा तो बॉडी एक्सेप्ट नहीं करेगी, बॉडी उस फूड को एब्जॉर्ब नहीं करेगी। और आपके डॉग के जो लूज टूल्स आप बोलते हो ना कि लूज टूल्स लग गए हैं, लूज मोशन हो गए हैं, वॉमिट कर रहा है, तो कुछ ऐसे ही गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल अपसेट डेवलप हो जाता है। और साथ में ही गाइस आपको इसमें ध्यान देना है बॉइल्ड वेजिटेबल्स, यानी आप वेजिटेबल जो भी लाते हो उसको एक बार पानी में उबाल लो, तब आप अपने डॉग को दें। तो गाइस ये कुछ पॉइंट था जो मैंने आपको 20 डेज से 2.5 मंथ की एज में बता दिया। तो गाइस मैं आशा करता हूँ आपको ये समझ में आ गया होगा। अब गाइस पपी की एज बढ़ेगी दो से चार महीने तक की, आपको क्या डाइट फॉलो करनी है। सबसे पहले गाइस आपको जो मिल्क रिप्लेसर है उसे ही कंटिन्यू रखना है एज ए स्टार्टर के अंदर। अब गाइस मैंने फर्स्ट बार जो बताया था आपने ल्यूक वॉर्म उसमें ऐड किया था, लेकिन अब इसमें आरसी स्टार्टर में आपको मिल्क रिप्लेसर ऐड करना है, या मिल्क रिप्लेसर आरसी का भी यूज़ कर सकते हैं, रॉयल कैनिन का भी, रॉयल कैनिन का ही आप स्टार्टर फीड भी यूज़ कर सकते हैं या पेडिग्री का भी यूज़ कर सकते हैं। साथ में आपको गाइस कैल्शियम मस्ट सिरप रखनी है। अब थोड़ी सी डोज रेट हम बढ़ाएंगे, 0.8 ml आपको ये कैल्शियम की सिरप देनी है। साथ में आपको सोयाबीन भी दे सकते हो। आपको ड्राई फूड पे ज़्यादा ध्यान देना है। जो राइस का जो वाटर होता है आप वो दे सकते हो, यानी जो बॉइल्ड जो राइस होता है ना आप वो भी दे सकते हो, लेकिन आपको वो हाफ कप देना है, ज़्यादा नहीं देना। ज़्यादा अमाउंट में दोगे अगर Deworming अच्छे से नहीं हुई है तो वो फिशेस को ही खाना स्टार्ट कर देगा, because fishes में से ही उसे स्मेल आनी स्टार्ट हो जाएगी राइस की। तो गाइज इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और गाइस इस एज के अंदर पपी फूड जो होता है मार्केट में बहुत सारे अवेलेबल होते हैं, आप उसे दे सकते हैं। अब गाइज हम बात करते हैं कि इस स्टेज के अंदर हमें चिकन देना चाहिए या नहीं देना चाहिए। हमें चिकन देना चाहिए, बट गाइज आप कुछ ऐसे पार्ट्स मत दीजिए, जैसे कि हम क्या होता है कि कई बार ले आते हैं ना, जैसे जो, जो हमारे जो चिकन होता है उसका जो लेग पीस होता है हम वो दे देते हैं ऐसे ही उठा के अपने डॉग को। ये नहीं देना है, आपको उसके छोटे छोटे टुकड़े करने हैं, पीसीस में देना है। बॉयल्ड दे सकते हो या रोस्टेड भी दे सकते हो आप, ठीक है, यानी जिसे हम रो बोलते हैं या जिसे हम जो पका हुआ होता है ना वो भी कहते हैं, तो अब हम उसे दे सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। तो गाइस इस फीड को भी आपको अच्छे से फॉलो करना है। तो गाइस अब हम बात करते हैं चार से छः महीने तक के डॉग के फीड के बारे में। तो इसके अंदर आपको गाइस जैसा कि मैंने बताया, जो आपको आरसी स्टार्टर बताया है वो तो आपको नहीं देना, इसके अंदर आपको ग्रोइंग फील्ड देना है। ग्रोइंग फील्ड अलग अलग ब्रांड कंपनियां हैं बनाती है, ग्रोअर फीड देना है। साथ में ही आपको इसके अंदर एग देना है। एग आपको गाइज इसके अंदर दो एग देने हैं, यानी दिन में दो बार। और ध्यान रहे कि जो एग दो आप दोगे उसका सिर्फ आपको वाइट पार्ट देना है। अब गाइज माइंड में क्वेश्चन आता है कि यार जो आप सर आपने जो हमें पहले बताया तो उस स्टेज के अंदर जैसे कि जो मैंने आपको दो से चार महीने की एज बताई थी, उस एज के अंदर भी हम एग दे सकते हैं या नहीं दे सकते। उस एज के अंदर गाइज आप एग दे सकते हो, बट गाइज आपको उसकी क्वांटिटी रिड्यूस करनी है, आपको एक एग देना है पर डे।
यानी रोज़ आप एक अंडा दोगे और साथ में ही आपको जो वाइट पार्ट जो होता है उसे ही इन्वॉल्व करना है, ये नहीं है कि आप अपने वो डॉग को वो दे रहे हो। और गाइस स्पेशली जब हम पानी में उबालते हैं, जो बॉयल करते हैं एंड एग्स को, तब गाइस क्या होता है, वो जो पानी जो बच जाता है, आप अगर उसे ही अपने डॉग को ऑफर करोगे पीने के लिए तो बहुत ही ज़्यादा न्यूट्री न्यूट्रिशनेबल होगा और आपका जो डॉग है हेल्दी बन जाएगा उससे। तो गाइस अब हम जो चिकन की बात कर रहे थे, तो गाइस चिकन जो है हम छः जो हमारा जो डॉग है चार से छः महीने की एज का है ना, उसके अंदर भी ऐड करेंगे चिकन। उसके अंदर आपको रो भी दे सकते हो, यानी जो सिंपल जो कच्चा आता है आप वो भी दे सकते हो, और साथ में ही आप पका हुआ भी अपने डॉग को दे सकते हो। और गाइस बेसिकली इसके अंदर हम सालमन ऑयल जो होता है ना, आपको पेडिग्री स्टार्टर के ऊपर देना है। आपको कितना देना है सैलमन ऑयल वो भी मैं बता देता हूँ, जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा पाँच एम एल देना है। इस टाइप का ये जो सैलमन ऑयल मार्केट में अवेलेबल होता है, आपको पाँच एम एल देना है। साथ में ही आप ग्रीन वेजिटेबल दे सकते हो, राइस दे सकते हो, वन कप आप कर सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। और चिकन ज़्यादा देना है आपको गाइस, इसके अंदर आप कैल्शियम की बोन्स दे सकते हो अपने डॉग को, फ्रूट्स ऐड कर सकते हो, साथ में जो डॉग के मार्केट के अंदर बिस्किट्स अवेलेबल होते हैं आप वो भी दे सकते हो। और गाइस फूड की जो मात्रा रहेगी, यानी आपको कितनी बार देना है, दिन में तीन बार आप अपने डॉग को खाना दोगे। Because guys ये एक अडल्ट फेज के बिल्कुल ही क्लोज वाली फेज है, तो अब आपको तीन बार ज़रूर कर देना है इस फीड को। और गाइस जो क्वांटिटी रहेगी आपकी इसमें अंदर आप इंक्रीज़ कर दीजिए, 250 से 300 ग्राम अपने जो स्टार्टर आपने दिया है या जो आप डॉग फीड जो पपी फीड दे रहे हो उसे आप इसके अंदर कंटिन्यू करोगे। और गाइस आपको इसके अंदर कंसनट्रेटेड जो चीज़ें होती हैं, यानी जैसे सोयाबीन है जो बड़ी होती है, आप अपने डॉग को दे सकते हैं, बहुत ही एक अच्छा प्रोटीन सोर्स है। और गाइस जो मैंने बताया आपको एग का, ये ज़रूर ध्यान देना, आपको एग का वाइट पार्ट ही देना है। अब हम गाइस बात करते हैं छः महीने से बारह महीने तक की एज के बारे में, यानी अडल्ट डॉग के बारे में, यानी जो अडल्ट ही हो जाता है, एक साल का हो गया है तो, तो गाइस इसके अंदर आपको जैसा कि सेम वही प्रोसीजर रखना है, पेडिग्री स्टार्टर या रॉयल कैनिन स्टार्टर, दो एग देने हैं, दिन में दो बार देने हैं। कैल्शियम सिरप आपको वन एम एल दे सकते हो इसके अंदर, नो प्रॉब्लम। आपको गाइस इसमें राइस भी दे सकते हो आप, चपाती इसमें नहीं देना है, ध्यान रखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। मिल्क के जो प्रोडक्ट्स है, जो हम छेना बोलते हैं, जिसको पनीर जो होता है, उसका एक मैश बना के आप अपने डॉग को दे सकते हो, प्रोटीन रिच है। चिकन देना है आपको इसके अंदर सेम वही है, लेकिन आप इसकी क्वांटिटी ज़रूर बढ़ा दीजिए। और गाइस जो चिकन के जो पंजे होते हैं ना, जो पंजे, उनको बॉयल करके आप अपने डॉग को दे सकते हैं, बहुत ही अच्छा होता है। साथ में ही गाइस आपको अगर ऐसी सिचुएशन आती है कि आपका डॉग अगर कुछ खा नहीं रहा है, तब आप लीवर टॉनिक भी अपने डॉग को दे सकते हैं, अच्छा होगा। बट गाइस इसके अंदर आपको कुछ और ज़्यादा चीज़ें ध्यान में रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
आपको गाइज कुछ पाउडर की फॉर्म में न्यूट्रिशन, जो न्यूट्रिशनेबल प्रोडक्ट हैं वो अवेलेबल होते हैं, जो जर्मन शेफर्ड के लिए स्पेशली मार्केट में अवेलेबल हो जाते हैं, आप उन्हें परचेज़ कर सकते हो। आप 200 से 250 ग्राम उन्हें पाउडर की फॉर्म में आप ज़रूर डेली पिला सकते हो, या उसके पिलाओ या आप खिला भी सकते हो खाने में उसे स्प्रिंकल करके। तो गाइज़ ये कुछ एक बेसिक जो मैंने चीज़ें थी आपको बता दी है। अब गाइज़ मैं जो बात करने वाला हूँ सप्लीमेंट्स के बारे में कि हम एडिशनली अपने डॉग को क्या-क्या सप्लीमेंट दें। तो सबसे पहले तो जैसा कि मैं diet chart में फॉलो कर रही हूँ कि आपको कैल्शियम सिरप देना है, आपको लीवर टॉनिक देना है। बहुत सारी वीडियो मिल जाएगी आपको यूट्यूब के ऊपर, हमारे चैनल के भी ऊपर कि कौन सा बेस्ट रहेगा। और साथ में ही गाइज़ आपको मल्टीविटामिन ज़रूर ऐड करना है। मल्टीविटामिन बहुत ही ज़रूरी है डॉग की बॉडी की ग्रोथ के लिए। और गाइज़ नहलाने वाला सिस्टम जो होता है वो अभी आपको नहीं फॉलो करना है। बेसिकली जब भी हम बात देते हैं वो थ्री मंथ के देते हैं, लेकिन वो डाइट के अंदर हम इंक्लूड नहीं करेंगे। तो गाइज़ मैं आशा करता हूँ आज की जो हमने जो वीडियो बनाई है वो अच्छी होगी। और गाइज़ बेसिकली जो मैंने आपको जो बताया था स्टार्टिंग में कि बहुत सारे जो प्रोडक्ट अवेलेबल हैं मार्केट के अंदर कि कौन सी जो ब्रांडिंग है गाइस जिसके अंदर जो मार्क लगा होता है ना, जो मार्क होता है, आपको वही एक वेरीफाइड आपको प्रोडक्ट परचेज करना है। ऐसा नहीं है कि आप नॉर्मल एक कंपनी की ब्रांड उठा के कोई भी नेम उठा के ले आए हो, आपको एक अच्छा ब्रांड खरीदना है। Because guys German shepherd dog है, जर्मन शेफर्ड कार्निवोर के अंदर आता है। बिकॉज गाइस कहीं ना कहीं ये फॉक्स की फैमिली से ही जो कैनाइन होते हैं उनको हम इंक्लूड करते हैं, जो लोमड़ियाँ होती है। बट जर्मन शेफर्ड तो बहुत ही एग्रेसिव होता है। आप चाहते हो कि मेरा जो डॉग है वो एग्रेसिव रहे, तो गाइस आपको ये चीज़ें फॉलो करनी पड़ेगी। और साथ में ही मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है, आपको फर को अच्छा बनाने के लिए हेयर फॉल ना हो, आपको स्टार कोट सिरप देना है। दिन में आप कितनी बार दोगे? दो बार दोगे, सुबह और शाम। और गाइस जितने भी जो मैंने आपको diet chart बताया है उसके अंदर जब भी मैंने चिकन की बात की है तो चिकन को आप रेगुलर नहीं दोगे, अल्टरनेटिव डेज पे दोगे। तो गाइज मैं आशा करता हूँ आज की जो हमने वीडियो बनाई है आपके लिए यूज़फुल रही होगी और गाइज आपको पसंद भी आई होगी। अगर अगर गाइज आपको पसंद नहीं भी आई है तब भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। और गाइज अगर आपके कुछ क्वेश्चन हो तो आप कमेंट बॉक्स में हमसे ज़रूर पुट कर सकते हैं, हम ज़रूर उनका आंसर देंगे, भले ही देर ही क्यों ना हो लेकिन आंसर ज़रूर दिया जाता है। तो guys thank you so much for watching this and please do like, subscribe and comment. Thank you so much.